हेलो स्टूडेंट्स, सो आज ये डाउट लेक्चर में मैं सौरभ का डाउट आज क्लियर करने वाला हूँ। सौरभ कुमार जो हमारे अभी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स हैं, सौरभ कुमार ने एक डाउट लिया है कि सर जो moment of inertia टॉपिक है, टॉपिक तो हमने समझा दिया था, लेकिन उसमें उसको एक डाउट है कि moment of inertia of ring, disc, sphere, ये जो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स हैं इनकी moment of inertia अलग-अलग एक्सिस के लिए याद नहीं होती है। मतलब कभी पूछा जाता है कि moment of inertia of ring आप फाइंड करो अबाउट ए टेंजेंशियल एक्सिस, तो याद ही नहीं रहती उसके लिए फॉर्मूला क्या है। तो आज मैं स-, ना सिर्फ वो फॉर्मूलाज बताऊंगा, उसके साथ-साथ उनको कैसे याद रखना है, कैसे उस तक आप पहुंच सकते हो बिना टाइम वेस्टेज के, जल्दी से आप कैसे वो फॉर्मूला डेवलप कर सकते हो वो भी बताऊंगा। Today we are going to see the moment of inertia of various geometrical shapes. तो ये 10 मिनट के वीडियो के बाद तुमको और एकदम क्लियर हो जाएगा कि कभी भी किसी भी ऑब्जेक्ट की moment of inertia कैसे झट से मुझे आ जाएगी, ठीक है। तो सब इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं एक टेबल बना रहा हूँ। देखिए ये एक टेबल है, अगर तुम भी ये टेबल बनाना चाहते हो तो बता देता हूँ। इसमें टेबल में 5 वर्टिकल कॉलम्स हैं, 5 वर्टिकल कॉलम्स और 7 रोज आर देयर, 7 रोज है, ठीक है, 7 रोज और 5 कॉलम्स हैं इसमें। पीरियोडिक टेबल बनाया होगा ना, वैसा ही है। तो ये मेरी पीरियोडिक टेबल है, 5 वर्टिकल कॉलम्स एंड 7 रोज, ठीक है। चलिए अब इसमें क्या करना है, ये पहला कॉलम तो आप छोड़ दो, इसमें यहाँ चलो हम थोड़ा लिख देते हैं। इसमें हम लोग डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स लेंगे, फर्स्ट कॉलम में डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स में कौन से लेने वाला हूँ, सबसे पहले we will take thin rod, okay. उसके बाद हम लोग लेंगे थिन रिंग, उसके बाद डिस्क, डिस्क के बाद we will take solid cylinder, solid cylinder के बाद it will be solid sphere, और लास्ट में हम लोग लेंगे हॉलो स्फीयर ऑल्सो। तो ये सब अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि काम आते हैं, मतलब इनके सारे फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। अब दूसरे कॉलम्स में देखो मैं क्या कर रहा हूँ, I will take here the axis which is perpendicular on the plane of the body, okay, and passes through center of mass of the body. ये क्या लिखा है मैंने, axis which is perpendicular on the plane of that body and passing through center of mass of the body. इसके बाद आएगा axis which is perpendicular on the plane and it passes through one end of the body.
through the end of the body, centre of mass से नहीं, एंड से। नेक्स्ट कॉलम है diametrical axis, diametrical axis, axis passing through diameter. Last है टेंजेंशियल एक्सिस, लेकिन it is not perpendicular to the plane but it is in the plane. ठीक है, ये टेबल पूरा स-, बनने के बाद ही आपको समझ में आएगा कि क्या हो रहा है। अब देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थिन रॉड से। अगर मैं इसे थिन रॉड ले लूँ तो this is a thin rod, उसमें एक्सिस यहाँ से जा रही है, तो देखो आपको क्लियरली दिखेगा कि जो ये एक्सिस है it is passing through centre of mass. Around this axis क्या है moment of inertia, याद है? It's M L square by twelve. इसमें कोई तरीका नहीं है, इसको आपको याद ही रखना होगा। अब उसके बाद अगर ये रॉड ले लें और एक्सिस यहाँ से जा रही है, कहाँ से जा रही है देखो, पासिंग थ्रू वन एंड ना, तो यहाँ पे moment of inertia कितनी होती है याद है सौरभ, याद है तुमको? It's M L square by three. उसके बाद डायमेट्रिकल एक्सिस, अब जो रॉड है, रॉड में डायमीटर है या ऐसे कुछ चीज़ें नहीं होती हैं, ये मतलब नहीं आने वाली है कोई भी फॉर्मूला, लेकिन फिर भी मैं आपको एक फॉर्मूला रॉड के लिए और बता देता हूँ। अगर ये रॉड है, ये इसका सेंटर है, it's a centre of the rod, और ये इसका एंड पॉइंट है। सेंटर और एंड दिख रहा है, उनके एग्जैक्टली बीच में से एक्सिस जा रही है, एक्सिस एकदम बीच में से जा रही है, सेंटर और एज के बीच में से। तो moment of inertia आती है seven M L square by forty eight. भले आप याद मत करो चलेगा, लेकिन बता दिया मैंने अपने हिसाब से, ये कुछ नहीं है। रॉड में ये दो पहले वाले दो फॉर्मूलाज बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, रिंग से स्टार्ट करते हैं अभी। सपोज ये रिंग है, रिंग में अगर एक्सिस यहाँ से पास हो रही है, देखो, so it's a axis passing through centre of mass of the ring and it is perpendicular on the plane of the ring. तो इस पे तो आप सबको फॉर्मूला याद है, it's simply M R square. अब मेन टॉपिक स्टार्ट होगा। अब आपकी जो फॉर्मूलाज में कंफ्यूजन स्टार्ट होता है वो यहाँ के बाद स्टार्ट होता है। देखो अगर मैं ये फिर से वो सेम रिंग ले लूँ, जो ये देखिए मैंने फर्स्ट एक्सिस ये बनाई है, ये वाली जो एक्सिस बनाई है, यहाँ पर मैं इसे डॉटेड बना देता हूँ, ये सेम एक्सिस है देखो, but now I will change the axis. Suppose if I make the axis this one, तो अभी स्टूडेंट को कंफ्यूजन होने लगता है कि ये एक्सिस पे अभी कैसे फाइंड करेंगे या कैसे याद रखेंगे। तो ध्यान से तरीका सुन लो। ये जो पहली वाली एक्सिस है दिख रही है ना, ये एक्सिस और ये एक्सिस में कौन सा थियरम लगने के चांसेस हैं, मतलब अगर ये दोनों एक्सिस मैं दे दूँ तो which theorem you can apply using these two axis. Obviously parallel axis theorem लगा सकते हो, right. So here we are going to apply parallel axis theorem.
है ना। तो अभी ध्यान से ट्रिक सुन लेना, ये ट्रिक है एक। अगर आपको लगे कि यहाँ पर तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगने वाला है, है ना, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम अगर आपको लगना है ना तो क्या करो, आप पहली वाली जो फॉर्मूला है उसमें एक एम आर स्क्वायर ऐड कर दो, just add one M R square. ये जो है ना ये फॉर्मूला, इसमें एक एम आर स्क्वायर ऐड कर दो, तो M R square plus one M R square, it become two M R square. तो moment of inertia for this particular axis which passes through end of this ring, it's two M R square. ठीक है जी, समझा सौरभ? चलो अब देखो, ये वापस मैंने रिंग ले लिया, जो मैंने फर्स्ट एक्सिस बनाई थी वाली, फर्स्ट वाली, वो मैं फिर से बना रहा हूँ यहाँ पर, ये देखो, ठीक। लेकिन अब हम लोग एक्सिस को चेंज करेंगे। Now suppose this is a axis, तो ये देखो एक्सिस ध्यान से देखो, ये एक्सिस है डायमेट्रिकल, ठीक है। सो इस डायग्राम को आप अच्छे से देखो, ये दो एक्सिस आपको दिख रही हैं, दोनों एक्सिस आपस में परपेंडिकुलर है ना कि पैरेलल है? No doubt they are perpendicular. तो इनके बीच में कौन सा थ्योरम लगेगा? डेफिनेटली इन दोनों के बीच में आप परपेंडिकुलर थ्योरम लगा सकते हो, right? You can apply perpendicular axis theorem. तो जब भी आपको ऐसा लगे ना कि ये तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम लगेगा, तो आप लगाओ मत थ्योरम, जस्ट क्या करो, आपकी जो फर्स्ट वाली फॉर्मूला है उसको डिवाइड बाय टू कर देंगे। मतलब ये एक्सिस पे तो आपको फाइंड करना है, तो जो फर्स्ट वाली एक्सिस है ये वाली, इस पे आपको moment of inertia मालूम है ना, ये वाला, इसको डिवाइड बाय टू कर देंगे, तो डिवाइड बाय टू कर दो, it become M R square by two. तो ट्रिक यही है मेनली स्टूडेंट कि पैरेलल एक्सिस थ्योरम अगर लग रहा है दो एक्सिस के बीच में तो add one M R square, perpendicular axis लग रहा है तो डिवाइड बाय टू। ये ट्रिक आप हर जगह मत अप्लाई करते रहना, सिर्फ ये कुछ जो ऑब्जेक्ट्स हैं ring disc जो अभी मैं बता रहा हूँ उन्हीं पे लगाना, ऐसा नहीं कि हर जगह आप ये लगाते रहो। ये जो मैंने ट्रिक बताई अब रॉड में नहीं लगा सकते, फॉर एग्जाम्पल क्योंकि रॉड में ये रेडियस कहाँ से आएगा, how will you add M R square, तो ये सिर्फ कुछ राउंड ऑब्जेक्ट्स के लिए है, तो जहाँ जहाँ मैं बता रहा हूँ वहीं पे आप लगाना। तो ये क्लियर है? तो चलिए लास्ट, लास्ट एक्सिस है ये देखिए टेंजेंशियल एक्सिस। देखिए अब यहाँ पर मैंने डायमेट्रिकल एक्सिस ली थी, इजंट it, वो सेम डायमेट्रिकल एक्सिस मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, but dotted I will draw. ये देखो डायमेट्रिकल एक्सिस। अब मैं एक्सिस को चेंज कर देता हूँ, सी ये एक्सिस है, ध्यान से देखो तो आपको क्लियरली दिख रहा है it is a tangential axis, it is tangent on the ring but it is in the plane. तो कौन सा थ्योरम लगने की संभावना है इन दोनों के बीच में, कौन सा? Parallel axis theorem. तो मैंने क्या बोला था, add one M R square. तो अब क्या करो, ये जो डायमेट्रिकल वाली फॉर्मूला है, क्योंकि डायमेट्रिकल एक्सिस मैंने यहाँ पे ली है ना, तो ये फॉर्मूला में आप एक एम आर स्क्वायर ऐड करोगे। So one M R square added with half M R square, it become three by two M R square, isn't it?
फॉर्मूला आ गई three by two M R square. Saurabh clear है? हम्म। कुछ भी नहीं है, बच्चों जैसी चीज़ें हैं, बहुत सिंपल है, ठीक है। डिस्क पे जाते हैं। अब देखो, अगर ये एक डिस्क है, सॉलिड डिस्क होना चाहिए, ये एक्सिस है, तो इसके लिए आपको moment of inertia at least याद होनी चाहिए डिस्क के लिए। First it is M R square by two. आगे मैं सेम ये दोनों ट्रिक्स जो मैंने लिखी है, यही ट्रिक्स यूज़ करने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो ध्यान से देखो, ये जो फर्स्ट एक्सिस है मैं फिर से ड्रॉ कर रहा हूँ, उसके साथ साथ अब ये दूसरा एक्सिस, ये देखिए कौन सा थियरम, पैरेलल एक्सिस। तो इसमें आप एम आर स्क्वायर ऐड कर दोगे, that is three M R square by two, ठीक है। फिर ये वापस जो ये फर्स्ट वाली एक्सिस है, ये फर्स्ट वाली, वो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ एज ए डॉटेड। अब ये मैंने दूसरी एक्सिस बनाई, it's indeed it is a diametrical axis, right. तो डायमेट्रिकल कौन सा थियरम लगेगा इन दोनों के बीच में, परपेंडिकुलर एक्सिस थियरम। तो क्या बोला था, डिवाइड बाय टू करना है। तो ये जो फॉर्मूला ना, इसको डिवाइड बाय टू कर दो, M R square by two divide by two क्या बन जाएगा, it become M R square by four, ठीक है। ठीक, अब इसमें आपने जो डायमेट्रिकल एक्सिस ली है, सेम डायमेट्रिकल एक्सिस आप यहाँ पे ले लो, देखिए डायमेट्रिकल एक्सिस ली है मैंने ये वाली। अब मैं एक्सिस को चेंज कर देता हूँ, now I will take a tangential axis, see, हाँ कौन सा थ्योरम लगेगा, पैरेलल एक्सिस। तो ये वाली जो फॉर्मूला है डायमेट्रिक, इसमें एक एम आर स्क्वायर ऐड कर देंगे, तो अगर आप करोगे तो it be five by four M R square, isn't it. ये हो गया। तो इस तरीके से आप रिंग और डिस्क से डील कर सकते हो। चलिए, अगर आगे के ऑब्जेक्ट्स में डाउट है तो वीडियो देखो, नहीं तो आप स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। आगे है सॉलिड सिलेंडर। देखो अगर सिलेंडर को ऐसे बना दें और ये एक्सिस ले लें, तो देखो एक्सिस के सेंटर ऑफ मास से जा रही है, ठीक है। इस एक्सिस को ज्योमेट्रिकल एक्सिस भी कहते हैं, it is a geometrical axis. ये जो सारे एक्सिस मैंने यहाँ पे बनाए हैं ना फर्स्ट वाले, these are also known as geometrical axis. ये ज्योमेट्रिकल एक्सिस है ये वाली, तो ये सिलेंडर की ज्योमेट्रिकल एक्सिस है। ध्यान से देखो, डिस्क और सिलेंडर में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं होता है। Disc has a small thickness, अगर डिस्क का थिकनेस आप बढ़ा दोगे तो वो सिलेंडर बन जाता है। तो लॉजिकली सिलेंडर और डिस्क की फॉर्मूला एक ही होती है, it is again M R square by two only, ठीक है। सिलेंडर में आपकी एक और फॉर्मूला है जो काफ़ी स्पेशल फॉर्मूला है। In the cylinder we are having one more formula which is quite special, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर सिलेंडर के लिए, अगर हम लोग सिलेंडर ऐसा ले लें और एक्सिस ये वाली ले लें, क्या फ़र्क है? ये जो एक्सिस है ना वो सेंटर ऑफ मास से जा रही है, ये एक्सिस भी सेंटर ऑफ मास से जा रही है, लेकिन this axis is parallel to the length of the cylinder. ये एक्सिस लेंथ को पैरेलल है, मतलब ये लॉन्जिट्यूडनल एक्सिस है, बट ये जो एक्सिस है it is perpendicular on the length. तो इसके लिए अब ये जो एक्सिस है इसके लिए जो फॉर्मूला होगी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, फॉर्मूला है M R square by four plus M L square by twelve. It is the only formula in the entire chapter जिसमें दो टर्म्स का सम आ रहा है। बाकी सारी फॉर्मूलाज में देखो एक ही एक टर्म है, यहाँ पे दो टर्म्स का समेशन है, ठीक है। तो ये एक्सिस के लिए ये फॉर्मूला है। सिलेंडर में बस ये दोनों ही मेनली इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं सॉलिड स्फीयर पे। सॉलिड स्फीयर, ये solid sphere rotating about this axis, इस एक्सिस को ज्योमेट्रिकल एक्सिस भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का एग्जाम्पल है अर्थ। अर्थ भी एक सॉलिड स्फीयर है जो इसी एक्सिस पे रोटेट करता है। तो moment of inertia कितना है ये तो आपको याद रखना होगा, it's two by five M R square, बराबर। लेकिन जैसे ही मैं एक्सिस को चेंज करूंगा, देखो ये जो फर्स्ट एक्सिस मैंने बनाई है, I am drawing here again but dotted, now I am changing the axis, now suppose this is the axis. तो कौन सा थ्योरम लगने की संभावना है? Parallel, right, parallel axis theorem. So add one M R square. तो ये वाली जो फॉर्मूला है ना, इसमें एक एम आर स्क्वायर आप ऐड कर दो तो आपका आ जाएगा seven by five M R square. Trick यहाँ पे काम आएगी, ये दोनों नहीं है, ठीक है। तो सॉलिड स्फीयर में आपको ये तो फर्स्ट तो आपको डेफिनेटली याद ही रखना है, two by five M R square. Tangential axis है, this is like a tangent on the sphere, it's seven by five M R square. अब हॉलो में स्टूडेंट पर्टिकुलरली अटकते हैं, कभी कभी हॉलो में आप वो सॉलिड की फॉर्मूला यूज़ कर लेते हैं। इमेजिन ये हॉलो स्फीयर है, हॉलो और सॉलिड में कुछ डायग्राम में तो फर्क नहीं रहेगा, लेकिन सोचो ये अंदर से हॉलो है, ये है एक्सेस, तो इसकी फॉर्मूला है two by three M R square. आपको मैं याद करने का इसका मेथड बताऊंगा, वेट अ मिनट। अब ये जो फर्स्ट एक्सेस है मैं यहाँ पे फिर से ले लेता हूँ, like this. Now I am changing the axis, ये एक्सेस ले लिया, देखो कौन सा थ्योरम लगने की संभावना है, <laughs> पैरेलल एक्सिस थ्योरम। तो क्या करेंगे, add one M R square. तो ये फॉर्मूला में आप एक एम आर स्क्वायर ऐड कर दो, ठीक है, तो आपका आ जाएगा five by three M R square. बात समझ में आई? अब स्टूडेंट को एक डाउट रहता है कि सर ये हॉलो स्फीयर की याद रख कैसे रखेंगे, सॉलिड की याद हो जाती है फिर हॉलो में कंफ्यूजन होता है। तो काम करो, एक तरीका बता देता हूँ। सॉलिड स्फीयर की जो ये फॉर्मूलाज है ना, सपोज आप याद रख सकते हो, इसमें जो भी ऑड नंबर है ना, फाइव सेवन, ये जो ऑड नंबर्स है, ऑड नंबर को आप एक पीछे लेके जाओ मतलब go for one previous odd number five की जगह देखो यहाँ पे थ्री लिख दो तो ये हॉलो बन जाए। यहाँ पे सेवन है सेवन की जगह देखो ये क्या हो गया फाइव और डिनोमीटर में देखो फाइव है, वो थ्री हो गया। मतलब एक पीछे वाला ऑड नंबर ले लो सेवन है तो फाइव ले लो फाइव है तो थ्री ले लो। तो ये फॉर्मूला आप याद रखो, उसके बाद याद रखो कि हॉलो के लिए एक ऑड नंबर पीछे जाना है। You have to go for previous odd number five become three even number को टच नहीं करना, ये टू का टू ही रहेगा। सिर्फ़ ऑड नंबर में आपको एक पीछे वाला ऑड नंबर लेना है। Clear so this is entire table और जो मैंने तरीके आपको बताए, उसको आप याद रखोगे सौरभ तो आराम से आप कर सकते ये पर्टिकुलरली मेंशन करके लेना। तो ये टेबल बना लो, जब भी मर्ज़ी हो इस टेबल को रिवाइज करो, आपको सारी फॉर्मूलाज एक साथ याद आ जाएँगी। क्लियर तो मुझे उम्मीद है सौरभ का डाउट क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। बाय।